Hello friends, techy SIRJI YouTube channel पे आपका स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि class 9th और 11th का जो मिड टर्म्स हैं वो जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं, लेकिन काफ़ी बच्चों को ये जानना था कि इनका syllabus क्या होगा। तो साथियों, अभी सभी बच्चों के लिए ये न्यूज़ है कि उनका जो मिड टर्म का जो syllabus है वो अपलोड हो चुका है। साथ ही उनका जो syllabus है उसको भी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने अपलोड कर दिया है। तो आपने पूरी की पूरी वीडियो देखनी है कि कैसे आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे उसको देख सकते हैं, कौन-कौन से चैप्टर्स आपके मिड टर्म में आएँगे। तो पूरी की पूरी वीडियो देखें और साथ ही ऐसी खबरें पाने के लिए जिससे आप अपने एग्ज़ाम से संबंधित बातें जान पाएँ, TECHY SIRJI YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले edudel dot N I C dot in की वेबसाइट पर आपको जाना है और मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि एकेडमिक एंड एग्जामिनेशन का एक न्यू लिंक अभी इसमें एक्टिवेट किया गया है, जहां पर बहुत सारी जानकारियां मिल लेंगी आपको। तो कैल्ट न्यूज़ के ऊपर एकेडमिक और एग्जामिनेशन का न्यू लिंक ब्लिंक कर रहा है, आपने इसको ओके करना है। अब आपके सामने एग्जामिनेशन ब्रांच के ऑप्शंस आ गए हैं, जिसमें कई ऑप्शंस हैं, आप सभी के लिए ये काम के हैं। लेकिन अभी क्योंकि हमें केवल अपने एग्ज़ाम से संबंधित बातें जाननी है तो एकेडमिक को आपने ओके करना है। एकेडमिक में आप देखेंगे कि syllabus आपका ऑप्शन है, syllabus को आप करें तो class wise distribution of syllabus आपको मिल जाएगा 2020-21 का। इसमें 9th, 10th, 11th और 12th के जो भी ऑप्शंस हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। साथ ही मिड टर्म का जो syllabus है वो भी आपको मिलेगा। तो 9th और 11th का जो मिड टर्म का syllabus है वो यहाँ पर मिलेगा। तो मैं 9th का जो लिंक है वो आपको दिखा देता हूँ कि syllabus क्या है। तो हर सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे आपको syllabus आपको मिल जाएगा। जैसे साइंस का हम देखते हैं, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में अलग-अलग है। तो साइंस का जैसे ये आपको आ गया, ये साइंस का आपका syllabus है, पूरी की पूरी डिटेल्स इसमें दी गई हैं, आप इसको देख सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। अब इसी तरह से दूसरे सब्जेक्ट्स के भी आप ऑप्शंस जा सकते हैं। 11th में भी आप देख लीजिए, यहाँ पर भी आपको syllabus सामने दिखाई दे रहा है। अब हम आते हैं मिड टर्म के syllabus पर। तो 9th का ओपन आपने करना है मिड टर्म syllabus, और यहाँ पर आपको ये syllabus दिखाई देंगे। जैसे सोशल साइंस का हम देख लेते हैं, तो इसमें पूरा डिवीज़न दिया गया है कि किस तरह से आपके जो सोशल साइंस का मिड टर्म का एग्ज़ाम्स होगा, पूरा हंड्रेड मार्क्स का, इसमें बीस जो मार्क्स होंगे वो फाइनल इंटरनल असेसमेंट होंगे। तो ये पूरी डिटेल्स हैं, इसलिए आपने चैप्टर वाइज इसकी डिटेल्स को चेक कर लेना है ताकि कोई चैप्टर आपका बचे ना और आपके अंक कटे ना। तो सभी सब्जेक्ट्स का आप यहाँ से देखें और 11th का भी आपको यहाँ से सभी सब्जेक्ट्स का जो syllabus है वो अपडेटेड syllabus आपको मिल जाएगा, मिड टर्म का syllabus मिल जाएगा। जैसे सोशलॉजी का हम देख लेते हैं कि क्या syllabus है। तो ये जो syllabus दिया गया है ये आपका सोशलॉजी का है और ये कंटेंट आपका सोशलॉजी का है। तो साथियों, वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर इसको कमेंट बॉक्स में बताएं। एक बात का ध्यान रखें कि ये चैनल आपके एजुकेशन से संबंधित काफ़ी जानकारियाँ देता आ रहा है, अतः वीडियो को आप अपने जो ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, अपने स्कूल ग्रुप्स हैं, वहाँ पर ज़रूर सेंड करें ताकि बच्चे आसानी से पूरा का पूरा जो syllabus है उसको जान पाए। आशा वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। Thank you.